तो मूवी के स्टार्ट होते ही हमें बताया जाता है कि आज सी तक्रीबन 5 साल पहले गोर्जिला और कॉंग की बहुत बड़ी फाइट हुई थी जहांपर गोर्जिला कॉंग को हराने की बाद समंदर की गराइनों में चला गया था और बस उसी दिन के बाद गोर्जिला का कु वही पर हम एक चोटी बच्ची को देखते हैं जो कॉंग को काफी अच्छी लगती थी वो दोनों काफी अच्छी फ्रेंड्स भी थे और कॉंग उस बच्ची की कोई बात नहीं टालता था उसके सारी बाती मानता था लेकिन ये बच्ची ना तो बोल सकती है और ना ही कुछ सुन सकती है और कोंग बहुत ज़यदा अग्रेसिफ पाते हैं कोंग बहुत ज़यदा उससे में होता है और वह एक ट्री को खेड़ कर आसमान की तरफ फैकता है जिससे अनर्जी वॉल टोट जाती है और यहाँ पर हम यह जान पाते हैं कि असल में कॉंग को इस टाउन की नीचे रखा गया था ताकि गोर्जिला फिर से वहाँ पर ना आ जाए क्योंकि यह दोनों टाइटन्स एक दूसरे को फेल कर सकते हैं तो कहीं यह दुबारा से नलट पड़े अब क्योंकि कॉंग पहले से काफी बड़ा हो गया था साइज में इसलिए डिसाइड किया जाता है कि उसे यहाँ से कहीं और शिफ्ट कर दिया जाएगा इसके बाद हमें एक लड़कर दिखाया जाता है जो कि एक कमपनी के लिए काम करता था और वो बेसिकली एक हैकर भी था और जिस कमपनी में वो काम करता था वो काफी मौडरन चीज़ें बनाया करती थी लेकिन उस हैकर को अपनी कमपनी पर थोड़ा बहुत डाउट होता है कि कमपनी कोई ऐसी चीज़ बना रही है जो नहीं बनाने चाहिए इसलिए वो कमपनी का सारा डेटा हैक कर लेता है जिससे उसे पता चलता है कि ये कमपनी किसी काफी बड़े औबजक्ट को होंग कॉंग शिफ्ट कर रही है लेकिन तब ही वहाँ पर अलाम बचने लगता है और ये गोड़जिला की आने का अलाम था देखते ही देखते गोड़जिला समंदर से बाहर निकलाता है बाहर आते ही वो सब कुछ डिस्ट्रॉई करने लग जाता है किसी को भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर गोड़जिला सब को क्यों मारता जा रहा है क्योंकि वो तो एक ऐसा टाइटन है जो इनसानों को सेफ करता है उनकी जान बचाता है यहाँ पर हम ये जान पाते हैं कि गोड़जिला के पास एक पावर है और वो पावर निकलिर पावर है और गोड़िला अपनी न्यूकलर पावर का इस्तामाल करके पूरी कमपनी को डिस्ट्रॉई कर देता है इसके बाद ये न्यूस पूरी दुनिया में वाइरल हो जाती है कि गोड़िला आ चुका है लेकिन इस बार वो चेंजो कराया है पहले जैसा नहीं रहा यानि पहले वो इंसानों को बचाता था लेकिन अब वो अग्रेसिव है और गुस्से में सबको मारता जा रहा है कमपनी का ओनर न्यूस में सबको बता रहा होता है कि हमारे कमपनी एक प्रोजेक्ट पर काम कर रही है वो बहुत जल्द एक ऐसे डिवाइस बनाने में काम्याब हो जाएंगे कि जिससे गोड़जिला का मुकामला हो सकता है इस न्यूस को एक लड़की भी देख लेती है जिसका नम होता है मैडिसन लेकिन यहाँ पर मैडिसन इस बात पर एगरी नहीं करती कि गोड़जिला उसे में आया है क्योंकि वो गोड़जिला को बहुत अच्छे से जानती थी इसलिए वो इस न्यूस को सिर्फ एक बखवास समझती है क्योंकि उसका माना था कि गोड़िला कभी भी किसी को नुकसान नहीं पुंचा सकता बलकि वो इनसानों की हेल्प करता है उनकी जान बचाता है मैडिसन अपने फादर के पास जाकर उन्हें समझाने की कोशिश करते है कि गोड़िला कभी भी ऐसे नहीं कर सकता इसके बाद मैडिसन वहां से चली जाती है और वो उस हैकर की ओनलाइन आडियो सुनती है वो हैकर असल में गोड़जिला के बारे में एक ओनलाइन आडियो अफ्लोड करता है यहां पर मैडिसन डिसाइड करती है कि वो जाकर उस हैकर से मिलेगी और जाकर उससे सारी बात पू अब यहां पर हम यह बातों जानते नहीं कि होलो एर्थ आखिर एक्जिस्ट कहां पर करती है होलो एर्थ असल में हमारी जमीन की नीचे है और जिस तरह हम सुरत से अनर्जी लेते हैं और सेम उसी तरह होलो एर्थ में एक एनर्जी सोर्स है जिससे यह सारे टाइटन्स अनर्जी लेते हैं और अगर यह लोग उस अनर्जी सोर्स को डूर्णने में कामियाब हो यहाँ पर हम यह बात भी जान पाते हैं कि होलो अर्थ में ग्रैविटी नहीं होती इसलिए वहाँ पर हर चीज हवा में उनने लगती है जिस पर कंपनी का ओनर डॉक्टर नेथन को कहता है कि आपको इस बारे में फिकर करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि हमारे कंपनी ने एक एंटि ग्रैविटी कार बनाई है जिसकी मदद से हम वहाँ यानी हौलो अर्थ पर जाएंगे कंपनी का ओनर ये भी बताता है कि हर टाइटन्स में एक एबिलिटी होती है जिसकी मदद से हर टाइटन्स अपने घर को डून सकता है इसलिए हम एक कौंग की हेल्प लेनी चाहिए इसके बाद डूक्टर नेथन अपनी एक फ्रेंड जो के डॉक्टर भी थी उससे मिलते है और ये फीमेल डॉक्टर कौंग की देखपाल भी करती थी डोक्टर नेथन उस फीमिल डोक्टर को समझाने के कोशिश करते हैं कि हमें कॉंग को उसके घर पर बेजना चाहिए और उसका घर हॉलो अर्थ है क्योंकि हम उसे जड़ा टाइम के लिए यहां पर नहीं रख सकते और अगर वो यहां से बाहर निकला भी तो गोर्जिलो उस पर अटैकर देगा इसलिए कॉंग सिर्फ हॉलो अर्थ में ही सेफ रह सकता है अब तोड़ी बहस के बाद फाइनली वो फीमिल डॉक्टर भी इस बात के लिए एगरी हो जाती है क्योंकि इसके इलावा उनके पास और कोई आप्शन जो नहीं था फिर ये लोग अपनी पूरी आर्मी के साथ कॉंग को हॉलो उर्थ की तरफ ले जाने लगते हैं कॉंग को ये लोग चेन से बान कर ले जा रहे थे कॉंग की फ्रेंड यानि वो चोटी बच्ची कॉंग से इशारों में बाते करती है बच्ची बताती है कि कॉंग को घुसा आ रहा है क्योंकि उसे जंजीरों से बांदा हुआ है आर्मी का लीडर उस फीमिल डॉक्टर को कहता है कि हम गोड़जिला की रास्ते से नहीं गुजरेंगे और हम किसी दूसरी रास्ते से ही जाएंगे ताकि गोड़जिला को पता ना चल पाए जिस पर वो female doctor कहते है कि जिहां बिल्कुल हमें ऐसा ही करना चाहिए क्योंकि गोड़जिला और कॉंग की काफी पुराने दुश्मनी है क्योंकि वो दोनों ही कुद को monster's का king समझते हैं और अगर वो दोनों एक दूसरे के सामने आ जाते हैं तो तबाही मचा देंगे फिर हम medicine को दिखते हैं जो कि इपनी friend को लेकर उस hacker से मिलने जाती है यहां पर वो hacker उन लोगों को बताता है कि असल में company एक काफी बड़ी चीज़ बना रही है और उस चीज़ को बना कर होंग कोंग shift कर दिया जाएगा देनी चाहिए ताकि वो गोर्जिला का मुकाबना करके हम सब को बचा ले और अब फाइनली गोर्जिला बाहिर आ जाता है जो एक ship को डिस्ट्रॉई करते हुए आगे बढ़ रहा था उन लोगों की तरफ जब कोंग को पता चलता है कि गोर्जिला आ रहा है तो वो जोर से चिलाने लगता है लिकिन उसी तो chain से बादा गया था फिर ये लोग गोर्जिला पर rocket और मिजाल से अटेक करते हैं जिसका गोर्जिला पर जरा भी असर नहीं होता जो उन लोगों की प्लेंज होते हैं गोर्जिला उन्हें में डिस्ट्रॉई कर देता है और अब गोर्जिला कोंग वले शिप की तरफ बढ़ रहा था गोर्जिला उन लोगों की सारे शिप्स को डिस्ट्रॉई कर देता है और यहां पर गोर्जिला उनकी शिप को पलट देता है जिससे कॉंग और बाकी लोग समंदर में डूबने लगते हैं फिर वो लोग कॉंग की चेंज को खोल देते हैं ताकि कॉंग गोर्जिला का मुकाबला करके उन सब को बचाएं फिर गोड़िला और कॉंग की ग्रेट फॉर होती है जिसे कॉंग गोड़िला को समंदर में काफे नीचे भैंक देता है फिर वो पल्टी हुई शिप को सीधा करता है ताकि सब लोगों की जान बच सके लेकिन गोड़िला एक बार फिर से उठता है और वो उस शिप की तरफ जा रहा था जिसमेंए वो बच्ची थी और यहाँ पर कॉंग एक शिप से दूसरे शिप पर जंप करकि फाइनलली उस शिप तक पहुंच जाता है जहां पर गौड जिला आ रहा था और यहाँ पर वो अपनी power यानी nuclear power का इस्तमाल करता है यह देखकर कॉंग जन्दी से अपनी जान बचाने के लिए पानी में गोच जाता है गोड़िला की जो nuclear power की light होती है वो हर जगा फैल जाती है सब लोग उसे देखकर काफी हरान रह जाते है और यहाँ पर हमें अंदाजा हो जाता है कि गोड़िला कितना ज्यारा powerful है पर समंदर की अंदर ही उन दोनों के बीच fight होने लगती है गोड़िला तो पानी में सांस ले सकता था लेकिन कॉंग जो के इनसानों की तरह था वो पानी में सांस नहीं ले सकता था इसलिए कॉंग हारता हुआ नजर आ रहा था पर गोड़िला कॉंग को मारने के लिए उसे समंदर की गेरायों में लेकर जा रहा होता है वो फीमिल डॉक्टर कहती है कि हमें जल से जल कॉंग की हेल्प करने चाहिए औरना गोड़िला उसे माट आ लेगा फिर ये बहुत सारे मिजाइल को समंदर में ब्लास्ट कर देते हैं जिससे होता ये है कि कॉंग अपनी जान बचाने के लिए बाहर आ जाता है पिर डॉक्टर नेतन ओर्डर देते हैं कि सब कुछ शाफ कर दो सारे इंजन सारी मेशिन को शेट डाउन कर दो ताके गोड़जिला ये समझे कि हम लोग हार चुके हैं और मर चुके हैं और तब ये लोग सारे चीज़ों को शेट डाउन कर देते हैं तब गोड़जिला कॉंग को गुसे में देखता है और फिर वहां से चला जाता है फिमल डॉक्टर कहती है कि अगर हम आगे बढ़े तो गोड़जिला हमें फिर से फिल करके हम लोगों पर अटाइक कर देगा तो अब हम कैसे आगे बढ़े और हम कौंग को कैसे ले जाएंगे जिस पर डॉक्टर नेतन कहते हैं कि हम कौंग को उड़ा कर लेकर जाएंगे दूसरे दिरफ हम दिखते हैं कि मेडिसन अपने फ्रेंड्स के साथ उस कमपनी में गुस गई है ये चेक करने के लिए कि आखिरी कमपनी कौन सी चीज बना रही है जिस पर गोर्जिला को गुस्सा आया और उसने अटैक कर दिया वहाँ पर उन लोगों को एक काफी बड़े एनिमल के अंडे भी मिलते हैं और फिर जैसे उन लोगों को अंडे मिलते हैं उनका दोर लॉक्ट हो जाता है असल में जहां ये लॉक्ट हो जाते हैं वो एक मशीन होती है जो इन लोगं को अंडो समेट काफी तेजी से होंग कं ले लेकर जा रही थी फिर हम दिखते हैं कि हेलिकॉप्टर्स के जरी पूरी आर्मी कॉंग को हॉलो ओर्थ की पास पहुंचाने में काम्याब हो जाती है वो लोग कॉंग को कहते हैं कि वो हॉलो ओर्थ वाले केव में चला जाए लेकिन कॉंग वहाँ पर जाने के लिए इंकार कर देता है फिर ये लोग डिसाइट करते हैं कि वो उस बच्ची के थ्रूप को कहेंगे कि वो वहाँ पर चला जाए क्यूंकि कॉंग उस बच्ची की कोई बात नहीं डालता था साथ में कोंग को ये भी कहा जाएगा कि आपकी family भी वहाँ पर है आप जैसे और भी creatures हैं महाँ पर और यहाँपर कॉंग उस cave में जाने के लिए एगरी हो जाता है और यहाँपर कॉंग उस hollow earth वली cave में चला जाता है और ये लोग भी अपनी anti gravity car की मदद से कॉंग की बीचे बीचे जाते हैं हॉलो अर्थ इक अलग तरह की ही दुनिया थी अग क्योंक्यों वोगों के पास anti gravity cars थी इसी लिए उनकी जान बच जाती है और होलो अर्थ में अलग अलग तरह की monsters भी थी और तब एक flying monster उनकी anti-gravity car पर attack कर देता है वो monster उस बच्ची पर भी attack करने वला होता है लेकिन कॉंग उस monster को पकड़ लेता है और उसे मार डालता है और बाद में उस monster का सर ही दड़ से अलग कर देता है इसकी बाद कॉंग तेजी से आगे बढ़ने लगता है जिप की बागे सब भी कॉंग के पीछे पीछे जाते हैं अब hollow earth पर gravity ना होने की वज़े से वहां की सारे पत्थर हावा में उड़ रही होते हैं मेडिसन और उसके friends होंग कॉंग पहुंच जाते हैं और यहाँ पर उन लोगों को उस company की secret weapon की बारे में बता चल जाता है गोड जिला को मारने के लिए इस company ने एक और गोड जिला बनाया है और इस ने गोर्जिला का नाम होता है mega गोड जिला और ज्यादा पावर चाहिए थी और वो पावर सिर्फ और सिर्फ हॉलो अर्थ में थी और यही वज़ा थी कि कम्पने का ऑनर उस अनर्जी सोर्स उस पावर को डूंड रहा था ताके वो मीगा गोर्जिला को दुबारा से जिन्दा कर सके इसके बाद हम देखते हैं कि मीगा को जिन्दा होते ही गोडजिला ऊसे फील कर लेता है और इसली वह हों कोंग जहां पर वह वुकंड दिखने में काफिे कॉपसूरत थी और होलो अर्थ में जो अनर्जी सोर्स था वो एक पहाड में था कॉंग उस पहाड की तरफ जाता है और उसके डोर को ओपन कर देता है और जोर से धाड़ता है कॉंग को वहाँ पर एक वैपन मिल जाता है जो कि एक एक्स थी और ये X कोई नॉर्मल X नहीं होती बलकि ये गोड़िला की बोड़ी से बनाई गई होती है जो कि बहुत पावरफुल होती है कॉंग उस X को लेकर एक जगो पर बैठ जाता है बिल्कुल किंग की तरह गोड़िला जो कि होंग कॉंग पहुच गया था और अब वो मीगा गोड़िला की तरफ बढ़ रहा था जिससे सब लोग अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर बागने लगते हैं दोसी तरफ कॉंग को अनर्जी सोर्स में मिल जाती है और यहां पर उसे ये भी पता चलता है कि इनर्जी सोर्स उसकी एक्स को भी चार्ज कर सकता है क्योंकि उसकी एक्स चार्ज होने की बाद ही चल सकती है और चार्ज होने की बाद वो और ज्यादा बावर्फिल हो जाती है गोर्जिला को ये बात दे पता चल जाती है कि होलो अर्थ में कोई आया है जिससे गोर्जिला अपने न्यूकलिर पावर जमीन पर मारता है जिससे वो न्यूकलिर पावर जमीन को फाड़ती हुई कौंग के पास पहुँजाती है कंपनी की एक फीमिल ओनर उन लोगों के साथ ट्रेक करती है वो इस अनर्जी का थोड़ा सा सैंपल अपनी कंपनी के पास बीच देती है ताकि वो लोग मीगा गोर्जिला को एक्टिवेट कर दे हलांकि फीमिल डॉक्टर उसे ऐसा करने से मना करती है लेकिन वो उसकी एक नहीं सुनती और जब उस लड़की को रिलाइस होता है कि यहाँ पर गोर्जिला भी आने वाला है तो वो वहाँ से बागने लगती है лेकिन तबे कोंग उसकी कार को पकड़ कर उसे डिस्ट्रॉई कर देता है कोंग अपना एक्स लेकर गोर्जिला से लडने के लिए तैयार हो जाता है क्योंकि इस न्यूक्लिर पावर के जरीए गोर्जिला नी कोंग को लडने का इशारा दिया था फिर कॉंग वहाँ से भागते हुए होंग कॉंग जाता है कॉंग गोर्जिला पर अटेग करता है लेकिन बाई मिस्टेक उसकी वो एक्स एक बिल्डिंग में भस जाती है और मुके का फायदा उठा कर गोर्जिला कॉंग को नीचे गिरा देता है जिससे कॉर्जिला को घुसा आ जाता है और वो अपनी नीचे पावर का इस्तामाल करके कॉंग को दूर भैंकता है लेकिन कॉंग अपनी एक्स की मदद से उस पावर को अपने तरफ आने से रोक देता है इन दोनों के बीच काफ़े तेर तक फायट चलते रहती है अब क्योंके गोर्जिला कॉफी ज्यादा पावरफुल था इसलिए कॉंग हारता हुआ नजर आ रहा था गोर्जिला कॉंग को इन जट करके वहीं पर फैंक देता है और उसकी चस्ट पर पैर रखके जोर से धारने लगता है उसे देखकर कॉंग भी जोर से धारने लगता है और तब एक गोर्जिला कॉंग को छोड़ कर महां से जाने लगता है हम देखते हैं कि कम्पनी की ओनर को वो अनर्जी सोर्स में चुका था जिसके जरीए वो मीगा गोर्जिला को जगा दे यहां पर हमी पता चलता है कि मीगा गोर्जिला गोर्जिला से काफी पावरफुल है और उससे साइज में काफी बड़ा भी है लेकिन यहां पर मीगा गोर्जिला सब कुछ अपने कंट्रोल में कर लेता है इसलिए मीगा गोर्जिला सबसे पहले कंपने के ओनर को मारता है और बाद में उसके असिस्टेंट को बिमार डालता है फिर मीगा गोर्जिला दिवार को फारते हुए बाहिर आ जाता है गोर्जिला जब मीगा गोर्जिला को देखता है तो वो उसे लटने के लिए आगे बढ़ता है और उन दोनों के बीच काफी फाइट होती है अब क्योंकि मीगा गोर्जिला काफी पावर्फुल था इसलिए गोर्जिला हारता हुआ नजर आ रहा था मीगा गोर्जिला गोर्जिला को बहुत ज्यादा मारता है और उसे नीचे गिरा देता है मैडिसन और वो हैकर मीगा गोर्जिला की पावर्स को आफ करने की कोशिश करते हैं लेकिन वहाँ पर सारी मशीन्स में कोर्ज लगे हुए थे दूसी तरव हमें कॉंग दिखाया जाता है जो कि लड़ने की वज़े से काफी इंजर्ड हो गया था और उसकी हालत काफी खराब थी और वो अल्मोस्ट मरने ही वाला था वो बच्ची कॉंग की हार्डविट सुथती है तो सब को बताती है कि कॉंग की हार्डविट आइस्था आइस्था कम होती जा रही है जिस पर डॉक्टर नेदन कहते है कि हमें कॉंग को बचाने के लिए उसे एक काफी बड़ा अलक्टिक शोक देना होगा और ये लोग कॉंग को शोक उसी एक्रेपटी कार से देते हैं जिससे कॉंग को काफी बड़ा जटका लगता है और और दुपारा से उठकर कर खड़ा हो जाता है वो बच्ची इशारों में कौंग को कहते है कि देखो गोड़िला हमारा दुश्मन नहीं है वो हमारा फ्रेंड है इसलिए जाओ और उसकी हेल्प करो तब कौंग गोड़िला को बचाने के लिए चला जाता है मीगा गोड़िला अपनी न्यूगलिर पाउर का इस्तमाल करके गोड़िला को बस मारने ही वाला होता है कि तब ये वहाँ पर कौंग आ जाता है और कौंग यहाँ पर गोड़िला को बचा लेता है गोर्जिला फुरन समझ जाता है कि मुझे और कॉंग को साथ मिलकर लड़ना चाहिए लेकिन मीगा गोर्जिला इतना ज्यदा पावर्फुल था कि वो इन दोनों पर बारे पढ़ रहा था कॉंग को अपनी एक्स नजर आती है लेकिन मुसीबत की बात तो ये है कि वो चार्ज नहीं होती लेकिन कॉंग फिर भी उस एक्स से मीगा गोर्जिला पर अटैक कर देता है लेकिन मीगा गोर्जिला कॉंग को मारता है और वो कॉंग को बस मारने ही वाला होता है कि तबी कॉंग उसे ऐसा करने से रोक लेता है अब क्योंकि मैडिसन और उस हैकर से वो मशीन बन नहीं हो रही थी जिससे मीगा गॉर्जिला की पावर्स को कम किया जाए इसलिए वो उसे में आकर उस मिशीन पर पाने डाल देते हैं जिससे मीगा गॉर्जिला थोड़ी दिर के लिए ओफ हो जाता है और इसी बात का फाइदा उटाकर गॉर्जिला अपने न्यूगले पावर के ज़रिये कॉंग की उस एक्स को चार्ज कर देता है और अब कॉंग की पास बावर आ चुकी थी इसलिए वो मीगा गॉर्जिला को तबाहू बरबाद करके लग देता है उसकी हाथ पैट तोड़ देता है और उसके सारे बाड़ी के पार्स अलग-अलग कर देता है और लास्ट में वो मीगा गॉर्जिला का सर भी खेड़ कर फैंक देता है अब क्योंगे मीगा गॉर्जिला मर चुका था तो सब कुछ नॉर्मल हो जाता है लेकिन तब ही गॉर्जिला फिर से खड़ा हो जाता है और कॉंग भी अपनी एक्स लेकर गोर्जिला से लड़ने के लिए तयार हो जाता है अब क्योंगे उन दोनों ने इंडूस्री की हेल्प की थी इसलिए वो नहीं लड़ते गोर्जिला वापी समंदर भी जना चाता है जहां से वो आया था और जबके कॉंग अब हमेशा के लिए होलो अर्थ में चला गया है और कॉंग उस छोटे बच्ची को भी अपने साथ वहाँ पर ले गया है और इसी के साथ ही इस मोवी का यहीं परेंड हो जाता है